बच्चेदानी के मुंह पे घाव है, आपको वाइट डिस्चार्ज हो रहा है, आपको हल्का हल्का ब्लड मिक्स डिस्चार्ज आ रहा है, या फिर सेक्स करने के बाद हल्का सा ब्लड आ रहा है। आप डॉक्टर के पास गए कि क्या प्रॉब्लम है, डॉक्टर ने आपको बोला बच्चेदानी के मुंह पे घाव है, पैप स्मीयर करना पड़ेगा, कॉल्पोस्कोपी करनी पड़ेगी। आप डर गए, आपको लगा ये क्या हो गया मुझे। वेल, कुछ लोगों ने मुझसे ये सवाल पूछा है कि मैडम Erosion, Ectropion, बच्चेदानी के मुंह के घाव, कैंसर, इनमें क्या फ़र्क है? तो आज ये वीडियो उन्हीं लोगों के लिए है। बच्चेदानी के मुंह के घाव को हम कहते हैं Erosion. Erosion यानी कि ऊपर की जो लेयर है, जो सेल्स हैं, वो निकल चुके हैं। इसका मतलब इंग्लिश में Erosion का मतलब यही होता है कि ऊपर की लेयर निकल चुकी है, ठीक है। अब ये क्यों होता है? ये ज़्यादातर तो फिजियोलॉजिकल होता है, यानी कि बॉडी के अंदर कुछ चेंजेस हुए। जैसे फॉर एग्जांपल एक यंग बच्ची जब उसको पीरियड स्टार्ट होने वाले होते हैं 12-13 साल की उम्र में, तो उसकी बॉडी में ईस्ट्रोजन हार्मोन बहुत ज़्यादा होता है। इसी तरह से जब आप प्रेग्नेंट होते हैं तो आपका ईस्ट्रोजन हार्मोन बहुत बढ़ जाता है। या फिर आप पिल्स ले रहे हैं, आप हाई डोज ये जो गर्भ निरोधक गोलियाँ होती है 21 डेज़ की पिल्स, उसमें ईस्ट्रोजन बहुत ज़्यादा होता है। जब आप ईस्ट्रोजन ज़्यादा लेते हैं या बॉडी ज़्यादा बनाती है तो आपकी बच्चेदानी का जो मुंह है यानी कि सर्विक्स, उसके अंदर दो तरह के सेल्स होते हैं, अंदर वाले और बाहर वाले। तो जब अंदर वाले लाल रंग के सेल्स बाहर आ जाते हैं उसको बोलते हैं Erosion या फिर Ectropion. अब ये बाहर क्यों आते हैं? ईस्ट्रोजन हार्मोन की वजह से। अब जब ये बाहर आते हैं तो क्योंकि ये अंदर वाला सेल है और ये बाहर आ गया है तो ये बहुत जल्दी फट जाते हैं, ये एकदम लाल लाल दिखते हैं। आप इमेजिन करिए आपकी स्किन यहाँ से जल जाए या कट लग जाए और ऊपर की स्किन निकल जाए, ऊपर की स्किन तो डार्क है, हार्ड है, आपको नीचे कुछ नहीं दिखता, ट्रांसपेरेंट नहीं है, क्योंकि ये हवा के एक्सपोजर में आके केराटिनाइज हो गई है, थिक हो गई है। लेकिन जो अंदर की जो स्किन होती है, जब ऊपर की परत निकालते हैं तो कितनी गीली गीली, कितनी ट्रांसपेरेंट सॉफ्ट सी होती है, हाथ लगाती है दर्द होता है, हाथ लगाती है ब्लड आ सकता है, क्योंकि अंदर की जो स्किन होती है वो सॉफ्ट होती है, वो कॉलमनार एपिथेलियम होती है। तो बच्चेदानी के मुंह के अंदर की जो सेल्स होते हैं वो एकदम ट्रांसपेरेंट लाल रंग के होते हैं और हाथ लगाती ब्लीड करते हैं। तो ऐसे केसेस में जब आपके बच्चेदानी के मुंह में Erosion हो गया, अंदर वाले सेल्स बाहर आ गए, तो सेक्सुअल एक्टिविटी के समय या किसी भी कारण से इन्फेक्शन हो गया, उस समय आपको ब्लड स्टेन्ड वाइट डिस्चार्ज आएगा, यानी कि जब ब्लीडिंग होगी या वाइट डिस्चार्ज आएगा तो उसमें हल्का हल्का ब्लड का थक्का आएगा। साथ ही आप जब ब्लीडिंग आपकी ख़त्म हो गई, पीरियड्स ख़त्म हो गए, तो इन बिटवीन पीरियड्स भी आपको इंटरमेंस्ट्रुअल ब्लीडिंग हो सकती है, यानी कि पीरियड्स के बीच बीच में ब्लीडिंग हो सकती है। तो ये सारे सिम्टम्स जब आपको होते हैं तो डॉक्टर आपको बोलते हैं कि आपके बच्चेदानी के मुंह पे घाव है, जैसे कि आप इस फोटो में देख सकते हैं। फिर आगे हमको क्या करना होता है भाई, अगर ये फिजियोलॉजिकल है, आपकी बॉडी में कुछ चेंजेस हुए हैं उस वजह से हुआ है, तब तो कुछ भी नहीं करना है, ये अपने आप ठीक हो जाएगा। जनरली 90% केसेस में ये अपने आप ठीक हो जाता है। किसी किसी केस में क्योंकि अब आपकी स्किन एक्सपोज हो रही है, अब आपकी स्किन अगर ऊपर की निकाल दी और अंदर की स्किन अगर बाहर एक्सपोज हो रही है तो इन्फेक्शन के चांसेस ज़्यादा होते हैं। इसीलिए जब आपको Erosion होता है तो डॉक्टर सबसे पहले ये चेक करते हैं कि क्या ये नॉर्मल Erosion है जो अपने आप ठीक हो जाएगा या फिर इसका चेकअप का ज़रूरी है, यानी कि पैप स्मीयर, कॉल्पोस्कोपी, ये चेक करने के लिए कि भाई इसमें इन्फेक्शन बहुत ज़्यादा तो नहीं है या फिर कहीं इसके अंदर कैंसर वाले सेल्स तो नहीं डेवलप हो रहे हैं।
एक कंडीशन होती है सी I N, आपने कई बार अपनी रिपोर्ट में पढ़ा होगा C I N. C I N यानी कि कैंसर से पहले होने वाला संकेत, इंट्रा सर्वाइकल जो नियोप्लेजिया है उसके सेल्स वापस से बनने शुरू हो गए, ठीक है। तो इन सब टेस्ट से हमको ये पता चलता है कि आपको हमको ट्रीटमेंट क्या देना है। कुछ ऐसे Erosion होते हैं जिसमें कि डॉक्टर देखकर ही बोल देगा कुछ खास नहीं है, हल्का सा इन्फेक्शन लग रहा है या हल्का सा कोई स्किन ऊपर की निकली हुई है, मैं ट्यूब दे रही हूँ, ट्यूब लगाओ, टैबलेट्स दे रही हूँ, इससे आपका दर्द और ब्लीडिंग बंद हो जाएगा। बट अगर उनको ज़्यादा लगेगा तो वो टेस्ट करेंगे, टेस्ट में इन्फेक्शन आएगा तो इन्फेक्शन का ट्रीटमेंट होगा। अब इन्फेक्शन क्यों होता है? क्योंकि आपके जो बाहर अंदर वाले सेल्स हैं वो फ्राइबल ज़्यादा हैं, यानी कि हाथ लगाते हैं उनमें से ब्लीडिंग होती है, सॉफ्ट होते हैं, बहुत सेंसिटिव होते हैं, बहुत जल्दी उसके अंदर इन्फेक्शन बैठ जाता है, बैक्टीरिया बैठ जाता है। तो और इंटरकोर्स के साथ इन्फेक्शन होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। साथ ही अगर आपको कहीं और बॉडी में इन्फेक्शन हुआ है, बाहर वल्वा में इन्फेक्शन हुआ है या पैरों में इन्फेक्शन हुआ है, यूरिन में इन्फेक्शन हुआ है, वो इन्फेक्शन अगर अंदर ट्रैवल कर गया वेजाइना में तो ये इन्फेक्शन अंदर यूट्रस के अंदर जा सकता है, क्योंकि चमड़ी फटी हुई है, फटी हुई चमड़ी से अंदर जो कीटाणु है वो घुस जाता है। इसीलिए Erosion को ट्रीट करना जरूरी होता है। अब आते हैं इसका ट्रीटमेंट क्या होता है। पहली बात, 90% तो ये खुद ठीक हो जाता है। अगर ये नहीं ठीक हो रहा है तो डॉक्टर आपका टेस्ट करने के बाद आपको दो तरह का ट्रीटमेंट बताएंगे। एक तो होगा सिकाई और एक होगा कि नीचे से उस परत को काट दिया जाए। सिकाई की बात करें तो दो तरह की सिकाई होती है। एक होती है गर्म सिकाई जिसको इलेक्ट्रोकॉटरी बोलते हैं। इलेक्ट्रोकॉटरी यानी कि गर्म मशीन से उस एरिया को पूरे को जला दिया जाता है, जो कि बहुत सालों से ये ट्रीटमेंट चला आ रहा है। लेटेस्ट ट्रीटमेंट जो आया है वो है नाइट्रस ऑक्साइड, जो गैस है उसको फ्रीजिंग टेम्परेचर, एकदम माइनस जो डिग्री टेम्परेचर होता है उससे इसको पूरी तरह से फ्रीज कर दिया जाता है, यानी कि ठंडी सिकाई। दोनों में फ़र्क क्या है? गर्म सिकाई पेनफुल होती है, आपको बेहोश करने की ज़रूरत पड़ती है। जलाएंगे तो ऑब्वियसली जला हुआ मटेरियल बाहर निकलेगा, बहुत दिनों तक आपको ब्लैक ब्लैक डिस्चार्ज आएगा, नई स्किन आने में करीब करीब दो हफ्ते लग जाते हैं, हल्का सा पेन रहेगा, स्कैबिंग होगी, जैसे कोई चमड़ी जलती है तो निकलता है ना, फिर पानी आता है। जो ठंडी सिकाई वो पेनफुल नहीं होती है। 9 मिनट या 10 मिनट का प्रोसीजर होता है, कॉल्पोस्कोपी के थ्रू करा जाता है, इसमें आपको बेहोश करने की जरूरत नहीं है। हाँ, प्रिकॉशंस वही हैं कि 2 से 3 हफ्ते तक आपको पानी आएगा, क्योंकि वहाँ पर जो है बर्फ़ जम जाती है, वो सेल्स गला देती है, अंदर जाके इतनी ज़्यादा ठंडक कर देती है कि सेल एक्सप्लोड हो जाते हैं, सेल फट जाते हैं, तो अंदर का पानी आता है। तो 2-3 हफ्ते तक आपको वाटरी डिस्चार्ज आएगा। डॉक्टर आपको बोलेंगे इंटरकोर्स नहीं करना है 2-3 हफ्ते, पैड लगा के रखना है और पानी पीते रहना है। और क्योंकि डिस्चार्ज आ रहा है, सेल्स फट रहे हैं, तो इन्फेक्शन के चांसेस हैं, तो आपको एंटीबायोटिक्स दी जाएंगी। तो गर्म सिकाई कराओ या ठंडी सिकाई कराओ वो आपके ऊपर है, बट लेटेस्ट टेक्नोलॉजी ठंडी सिकाई है और उसका इफेक्ट ज़्यादा अच्छा है।
फिर आते हैं लीप, यानी कि नीचे से इसको काट दिया जाए। लीप का फुल फॉर्म अगर मैं बताऊं तो वो थोड़ा टेक्निकल हो जाएगा। इसको लूप एक्सिजन कहते हैं, यानी कि एक लूप होता है, एक वायर होता है ऐसे राउंड सा लूप जैसा बना के वो बच्चेदानी के मुंह को ऐसे लूप की तरह गोल काट देता है। तो नीचे का हिस्सा काट के हमने निकाल दिया। अब ये कई बार आपको इसलिए हेल्प करता है कि जो चमड़ी जो बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई है, जिसको कि हम दवाई से नहीं ठीक कर पा रहे हैं, ट्यूब्स लगा लिए आपने, इंजेक्शन्स लगा लिए, सिकाई भी उसको पूरी तरह से पकड़ नहीं पा रही है, क्योंकि छोटी सी बच्चेदानी के मुंह को तो सिकाई कर देंगे, अगर वो इतना मोटा फैल गया और इतना बड़ा घाव बन गया है तो उसको कैसे सिकाई करेंगे। तो ऐसे केसेस में काटना ज़्यादा बेहतर रहता है। जैसे कि आप इस फोटो में देख सकते हैं, कटा हुआ हिस्सा हम जाँच के लिए भेज देते हैं। अगर रिपोर्ट में आता है कुछ नहीं है, पुराना इन्फेक्शन है, तो बस ख़त्म, उसके बाद कुछ नहीं करना है। अगर आता है कि नहीं इसमें कुछ कैंसरस चेंजेस हैं या फिर और डीप काटना है, तो फिर आगे डॉक्टर आपको बताते हैं कि भाई आप आगे क्या करना है, क्या वापस काटने की गुंजाइश है या वापस सिकाई करी जाए, कुछ सेल्स रह गए, या फिर आपकी पूरी बच्चेदानी निकाली जाए। अब सवाल ये आता है कि इन ट्रीटमेंट्स को कराने से फ़ायदा होता है क्या, क्या ये वापस बनता है? हाँ, ये वापस बन सकता है। डिपेंड करता है कि आपने अपना लाइफस्टाइल क्या रखा है। अगर आप अभी भी पिल्स लिए जा रहे हैं, हार्मोन्स लिए जा रहे हैं, या फिर आपको बच्चे हो रहे हैं, या फिर आप एबॉर्शन करवा रहे हैं, जितनी बार बच्चेदानी के मुंह पे डैमेज होगा उतनी बार वापस से Erosion बनेगा। इसीलिए इस तरह के ट्रीटमेंट्स के पहले हम लोग पूछ लेते हैं पेशेंट से कि भाई आगे बच्चा तो नहीं करना है, आपकी फैमिली कंप्लीट हो गई कि नहीं, क्योंकि आप जितनी बार आगे कंसीव करेंगे, बच्चा पैदा होगा, बच्चेदानी के मुंह फटेगा, आप डीएनसी करवाएंगे फिर वो फटेगा, ऐसे केसेस में इन्फेक्शन होगा और आपका Erosion वापस आ जाएगा। किसी किसी केस में ये बहुत डीप सीटेड इन्फेक्शन होता है, बाहर से छोटा सा दिखता है बट अंदर कई बार नाड़ों तक चला जाता है, तो वो कई बार वापस रिपीट से बन जाता है। जैसे मैं भी कई बार सिकाई करती हूँ या नीचे से कट करके पेशेंट को भेज देते हैं, तो दो साल तीन साल बाद पेशेंट वापस आता है, मैडम वापस वही प्रॉब्लम हो रही है। ऐसे केसेस में कई बार हमको आगे कोई मेजर स्टेप लेना पड़ता है, लगता है कि पेशेंट को ज़्यादा प्रॉब्लम है तो फिर हम उसको हिस्टेक्टोमी के लिए बोल सकते हैं, पर ऐसा बहुत रेयर होता है, क्योंकि अगर आप अर्ली एज में इसका ट्रीटमेंट करवा लेंगे तो 40-45 के बाद जब कैंसर बनने के चांसेस होते हैं तब आप इस चीज़ से बच सकते हैं। एक चीज़ और बताना चाहूँगी, कभी-कभी ये डिस्चार्ज बहुत स्मेली हो जाता है। अगर फिजियोलॉजिकल डिस्चार्ज है तो नॉर्मल वाइट डिस्चार्ज आएगा, कभी एक्सेसिव कभी कम। अगर ब्लड स्टेन्ड है तो डॉक्टर आपको ट्रीटमेंट देंगे, Erosion की वजह से हो रहा है, अंदर कोई ब्लड वेसल्स है जो एक्सपोज हो गए हैं, कैपिलरीज फट गई हैं, वो सब ठीक हो जाएगा। बट अगर फाउल स्मेल आ रही है तो इसका मतलब इन्फेक्शन बहुत ज़्यादा है। और इन्फेक्शन के बारे में हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं, वेजाइनल डिस्चार्ज वाला मेरा वीडियो काफ़ी फेमस हुआ था, आप उसको देखिएगा। तो अगर इन्फेक्शन है तो फाउल स्मेलिंग डिस्चार्ज होगा, साथ में बैक एक भी हो सकता है और आपको यूट्रस में यानी कि lower abdominal pain, pelvic pain भी हो सकता है। ऐसे केसेस में जैसे कि मैंने बताया डीप सीटेड इन्फेक्शन की शंका रहती है और ऐसे में कई बार आईवी एंटीबायोटिक्स के साथ कभी-कभी मेजर सर्जरी करने की ज़रूरत पड़ सकती है। That's it guys. अगर आपको और कुछ, कुछ, कुछ कंफ्यूजन हो कि Erosion क्या होता है, Ectropion क्या होता है, तो बिल्कुल इनबॉक्स करिएगा, मैं अपने लाइव सेशन में आपको जरूर आंसर दूंगी। Thank you, bye bye, take care.